हलो दोस्तो नमस्कार आप देख रहे हमरे यूटूब चैनल चोपडा एजूकेशन और मैं हूँ हरसाई चोपडा दोस्तो आपके लिए एक बहुत बड़ी अच्छी खबर यह है कि अगले साल 2020 से सभी प्राइवेट मेडिकल कोलेज वे डिम्ड उनिवर्सिटी की 50% सीटों पर गोर्मेंट फीश लागू होगी हेल्थ मिनिस्ट्री ने MCI के Board of Governors को फीश स्ट्रक्चर के गाइडलाइन का ड्राफ्ट तयार करने को कहा है प्राइवेट मेडिकल कोलेज वे डिम्ड उनिवर्सिटी में 50% सीट गोर्मेंट फीश पर होने से गोर्मेंट सीट तो इनक्रीज होंगी साथ में कटो भी डाउन होगी तो इससे और ज्यादा कुसी की बात क्या हो सकती है आप जो ये इंडिया टूडे का आर्टिकल देख रहे हैं इसमें लिखा है कि एनेमसी बिल को सेट अप होने में थोड़ा समय लगेगा इसलिए हेल्थ मिनिस्ट्री ने बॉर्ड ओफ गवर्नर्स को फीस स्ट्रेक्चर का गाइड लाइन का ड्राप्ट तयार करने को कहा है जो अगले सतर 2020 से लागू होगा बोर्ड ओव गवर्नर्स ने स्टेट के साथ इस विशे पर फीश इस्ट्रेक्चर की रूप रेखा तयार करने के लिए सला मसूरा करना सुरू कर दिया है एनमसी एक्ट 2019 के सेक्षन 10 के क्लोज 1 के सब सेक्षन 1 में यह प्रावधान है कि कमिशन द्वारा प्रावेट कोलेज वर डिम्ड उनिवर्सिटी की 50% सीट पर फीश तै की जाएगी मगर अभी कमिशन के सेटप में थोड़ा समय लगेगा इस कारण यह है पावर बोर्ड ओफ गवर्नर्स को दिया गया है हेल्थ मिनिस्ट्री जो बोर्ड ओफ गवर्नर्स को लेटर लिखा है इसमें लिखा है कि अनुसार प्रावेट मेडिकल कोलेज वर डिम्ड उनिवर्सिटी की 50% सीट के लिए फीश के लिए गाइडलाइन का ड्राप तयार करें ताकि ये अगले सत्र दोहजार बीस 21 से यूजी वर पीजी मेडिकल एडमिसन के लिए लागू हो सके तो दोस्तों इस वीडियो का निसकर्स यही निकलता है कि अगले सत्र यानि दोहजार बीस से सभी प्राइवेट मेडिकल कोलेज वर डिम्ड उनिवर्सिटी की 50% सीट प हर कोई स्टूडेंट ये फीज अफोर्ड नहीं कर पाता था जिसके कारण मेरिटोरियस स्टूडेंट एडमिसन से वन्चित रह जाते थे अभी गौर्मेंट की 36,000 सीट हैं और प्राइवेट की 34,000 सीट हैं तो 50% सीट प्राइवेट की एड होने से टोटल 17,000 सीट पर गौ तो दोस्तों अभी समय है अच्छी स्टेडी करो ताकि अच्छे मेडिकल कोलेज में आपका एडमिसन हो सके ऐसी ही खुसकबरी के साथ आपके लिए फिर ऐसा ही वीडियो लेके आएंगे तब तक मैं हरसाई चोपड़ा आपसे लेता हूँ विजा इजाजत मिलता हूँ नवाद, जेह हिंद्ट